नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का उड़ान आई.ए.एस एकेडमी के छत्तीसगढ़ समसामयिकी प्रश्नोत्तर श्रृंखला में। आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए जानकारी है, नौ वर्षों की निरंतर सफलता को बनाए रखते हुए इस बार हम पुनः लेकर आए हैं आप सभी के लिए cgpsc pre हेतु ऑनलाइन टेस्ट सीरीज। इस टेस्ट सीरीज में आपको प्राप्त होंगे कुल इक्यावन टेस्ट, जिसमें प्रश्नों की संख्या है इक्यावन सौ और इन सभी प्रश्नों के आपको उत्तर वीडियो एक्सप्लेनेशन के माध्यम से दिए जाएंगे। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे दूरभाष नंबर पर और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। और एक महत्वपूर्ण बात यह कि उड़ान समसामयिकी विशेषांक राज्य के प्रमुख बुक डिपो में उपलब्ध हो चुकी है। आप इसे जल्द से जल्द परचेस करके इसका आने वाले सभी एग्जाम में क्या कीजिए, लाभ उठाइए, जिसमें दस प्रतिशत से अधिक प्रश्न क्या होंगे आपको इन्हीं समसामयिकी विशेषांकों पर प्राप्त हो जाएंगे। बढ़ते हैं आगे हमारी कड़ी के पहले प्रश्न की ओर। हमारा पहला प्रश्न है, डेटा क्वेट जो कि एक क्या है, अग्रणी आईटी पत्रिका है, इसके द्वारा एक रैंकिंग जारी की दिसंबर दो हज़ार बीस में। इसके संस्करण जो अभी जारी हुआ है में राज्य के ट्रिपल आईटी संस्थान को क्या स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, नवा रायपुर में आपको पता है कि ट्रिपल आईटी संस्थान है, उनको क्या है आईटी क्षेत्र में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है, हमें यहाँ पर ये बताना है। What is the position of the triple IT institution of the state in the December two thousand twenty issue released by Data Quest leading IT magazine. तो दोस्तों यहां पर आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की क्या हुआ है कि कितना रैंक प्राप्त हुआ है, हमें ये याद रखना है। और ये उत्तर होगा यहां पास सिक्स्थ रैंक, छठवां रैंक प्राप्त हुआ है। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। छोटा सा सिंगल फैक्ट है डाटा क्वेस्ट के बारे में। ठीक, एक आईटी पत्रिका है जिसके द्वारा एक रैंकिंग जारी किया जाता है हर वर्ष। इसमें छत्तीसगढ़ के ट्रिपल आईटी को कौन सा रैंक मिला, छठवां रैंक मिला। अगला प्रश्न है, crime and criminal tracking network and system C C T N S। ठीक है, ये काम करता है क्या, जो अपराध किए रहते हैं और जो उनके अपराधी होते हैं उनको क्या करता है, ये ट्रैक करता है। इसमें कितने पुलिस वालों को क्या मिला है, यहाँ पास पुलिसकर्मी है उनको केंद्रीय गृह मंत्रालय से पुरस्कार प्राप्त हुआ है। कितने पर्सन है पुलिस पर्सन जिनको यहाँ पास पुरस्कृत किया गया है इस क्षेत्र में। How many police personnel of the state have been awarded by the union home ministry for better work in crime and criminal tracking network system. तो जो इसका सही उत्तर है वो है दोस्तों तीन। ठीक, तीन पुलिस वालों को यहां पर क्या मिला है, सी सी टी एन एस के तहत अवार्ड दिया गया है, पुरस्कृत किया गया है। किस क्षेत्र में किया गया है, तो ये क्राइम एंड ट्रैकिंग के डिपार्टमेंट में किया गया है। ठीक है, इस हेतु इनको अवार्ड मिला है। इनके दोस्तों नाम भी आप हो सके तो याद रख सके तो याद रखिए। ठीक दोस्तों, इनके नाम है S I S N Singh Chaudhary, कांस्टेबल काशीराम बरेठ और उपेंद्र सिंह ठाकुर। ठीक है, मैं रिपीट करता हूं, एस एन सिंह चौधरी जो कि एसआई हैं, कांस्टेबल हैं हमारे काशीराम बरेठ जी, और एक रहेंगे यहाँ पास उपेंद्र सिंह ठाकुर, ये भी कांस्टेबल हैं। ठीक, तो ये तीन नाम हमें याद रखना है। अगला बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। प्राउड की बात है कि छत्तीसगढ़ में फुटबॉल एकेडमी खुल रहा है, ठीक है, फुटबॉल मैदान खुल रहा है जो कि सिंथेटिक होगा। ठीक, एक प्रॉपर वे में फुटबॉल की यहाँ तैयारी होगी कि राज्य का पहला सिंथेटिक फुटबॉल मैदान किस स्थान में बनाया जाना प्रस्तावित है। केंद्र सरकार ने इसे प्रस्ताव पारित कर दिया है। राज्य सरकार के खेलबो गढ़बो नवा छत्तीसगढ़ को देखते हुए ये बहुत बड़ी उपलब्धि मानी जा सकती है। ठीक है, इसको क्या होगा, बूस्ट मिलेगा, जो छत्तीसगढ़ के जो सपने हैं खेल को लेकर उसे यहाँ पर क्या होगा, ऊंचाई हासिल होगा। खेलबो जीतबो गढ़बो नवा छत्तीसगढ़ का जो सपना साकार है वो होके रहेगा। In which place is the state first synthetic football ground propose to be built. ठीक, यहाँ पर नवा रायपुर नहीं है जो कि छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा और सबसे प्रचलित शहर, राजनांदगांव भी नहीं जो खेल में अग्रणी, और भिलाई भी नहीं है जो कि फुटबॉल के क्षेत्र में अग्रणी रहता है। यहाँ पर सही उत्तर है जगदलपुर। जगदलपुर में ये बनाया जाना क्या है, प्रस्तावित है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है N H F S national health family survey four जो कि छत्तीसगढ़ में भी हुआ था, फिफ्थ अभी नहीं हुआ है, जो सेकेंड राउंड आएगा। ठीक है, एन एच एफ एस का जो फिफ्थ राउंड है उसका सर्वे छत्तीसगढ़ में नहीं हुआ है, याद रखिएगा, अभी भी अभी इसका होना बचा हुआ है। तो अभी हमारे पास फोर्थ का जो डाटा है उसके अनुसार जो पांच वर्ष से कम के कितने प्रतिशत बच्चे कुपोषित हैं हमें ये बताना है। According to national family survey four, what percentage of children under five year are malnourished in the state. ठीक, मतलब कुपोषण के शिकार हैं, ये हमें बताना है। ठीक है दोस्तों, मैं बताया था आपको कि हम अब कड़ी में क्या जोड़ते चले जाएंगे, जो हमारे आने वाले एग्जाम, जो कि दो तीन एग्जाम होने वाले हैं, स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस का और सिविल सर्विसेज का जो एग्जाम होने वाला है, उसके लिए महत्वपूर्ण जो करंट अफेयर्स में उसको यहाँ ऐड करते चले जाऊंगा। तो उसी क्रम में ये ऐड किया गया है और इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो है thirty seven point seven percent इसका उत्तर होगा। ठीक है, तो याद रखिए थर्टी सेवन पॉइंट सेवन ये आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है, राज्य में दर्शनीय खोपा देवधाम किस जिले में स्थित है? ठीक, ये हाल ही में क्या है एक चर्चा का विषय था, क्योंकि माननीय जो स्वास्थ्य मंत्री हमारे टी एस सिंहदेव जी हैं, यहाँ पर क्या है दर्शन करने गए थे और इन्होंने मन्नत मांगी और मन्नत पूरी होने पर एक सौ एक बकरे की बलि चढ़ाई जाएगी, ऐसा सुनने में आया है। तो खोपा देवधाम किस जिले में हमें यह बताना है। In which district is the scenic Khopa Devdham located in the state. पहला ऑप्शन सरगुजा, जी बिल्कुल नहीं, सरगुजा से हमारे स्वास्थ्य मंत्री जी हैं, लेकिन वहां ये धाम नहीं स्थित है। बलरामपुर जो कि पड़ोसी है वो भी नहीं है, कोरिया भी नहीं है। इसका सही उत्तर है हमारा सूरजपुर। ठीक, तो सूरजपुर जिले में ये धाम स्थित है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है नेशनल परिवार सर्वेक्षण, वही नेशनल फैमिली सर्वे फोर के अनुसार प्रदेश में पंद्रह से उनचास वर्ष की कितनी प्रतिशत महिलाएं एनीमिया से पीड़ित हैं, मतलब खून की कमी से कितनी महिलाएं जूझ रही हैं, जो कि किस आयु में आती हैं, पंद्रह से उनचास वर्ष की आयु के बीच की हैं।
According to National Family Survey for how many percentage of women age 15 to 49 years are suffering from anemia? तो इसका दोस्तों सही उत्तर है वो है 47%। 47% महिलाएं क्या हैं, एनीमिया से पीड़ित हैं। इसीलिए छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री स्वास्थ्य सहायता योजना भी चल रहा है, विशेष सहायता योजना भी चल रहा है, सुपोषण अभियान भी चल रहा है। बहुत सारे यहाँ पर अभियान चालू किए गए हैं ताकि इन समस्याओं से क्या हो सके, हमारा छत्तीसगढ़ ऊपर उठ सके और अपनी बुलंदियों को छू सके। अगला प्रश्न है, राम वन गमन पथ के तहत विकसित स्थल अतरमरा किस जिले में स्थित है? दोस्तों मैं हर कड़ी में राम वन गमन पथ से रिलेटेड क्वेश्चन डाल रहा हूं ताकि आपसे एग्जाम में ये प्रश्न ना छूटे। मेरा यहाँ पर पूरा का पूरा ये कोशिश है कि छत्तीसगढ़ से आने वाले जितने भी समसामयिक विशेषांक से क्वेश्चन है या फिर सम जो समसामयिक घटनाओं पर आधारित क्वेश्चन आने वाले हैं छत्तीसगढ़ से, उसमें हंड्रेड परसेंट आप क्या करें, स्कोर करें। ठीक, जो एग्जाम होने वाला है हमारा चौदह फरवरी को और स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस के पंद्रह जनवरी को, उसमें जितने भी क्वेश्चन आएंगे छत्तीसगढ़ समसामयिकी से, उसको हम क्या कर लें, हंड्रेड परसेंट कवर करेंगे। हंड्रेड परसेंट आपका क्वेश्चन यहाँ से आना चाहिए। इसी आशा के साथ हम यहाँ पर तैयारी करा रहे हैं। In which district is the site Atarmara developed under the Ram Van Gaman Path? तो इसका दोस्तों सही उत्तर है वो है धमतरी। ठीक है, ये धमतरी में स्थित है। ये लोकल, ये जो प्लेस है वो कहाँ है, ये धमतरी में स्थित है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सीनिक टूरिस्ट क्षेत्र जलेश्वर धाम राज्य के किस जिले में स्थित है? मतलब दर्शनीय पर्यटन area Jaleshwar Dham is located in which district of the state. ठीक, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। रीजन कि मैं हर कड़ी में गौरेला पेंड्रा मरवाही से एक क्वेश्चन डाल रहा हूं ताकि आपको गौरेला पेंड्रा मरवाही के जितने भी लोकेशन है, साइट्स हैं, उसके बारे में जितने भी फैक्ट हैं वो आपको याद होते चले जाएं। तो याद रखिएगा जलेश्वर धाम कहाँ स्थित है, गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले में स्थित है, जो कि छत्तीसगढ़ का नवीनतम जिला है और वो है अट्ठाईसवां जिला। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा एक दुखद घटना के आधार पर आधारित है कि मोतीलाल वोरा जी हमारे जो कांग्रेस के पूर्व दिग्गज थे, उनकी यहाँ पर मृत्यु हो चुकी है। ठीक, स्वर्गवास हो चुका है, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। तो क्वेश्चन है कि स्वर्गीय मोतीलाल वोरा जी देश के किस राज्य के राज्यपाल रह चुके हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि ये एक राज्यपाल भी रह चुके हैं राज्य में, किसी राज्य में। ठीक है, जाहिर सी बात है छत्तीसगढ़ में नहीं थे ये राज्यपाल, तो किस राज्य के राज्यपाल थे हमें ये बताना है। Late Motilal Vora ji has been the governor of which state of the country. इसका उत्तर ना तो मध्य प्रदेश है, ना छत्तीसगढ़ है, ना आंध्र प्रदेश का। सही उत्तर है दोस्तों उत्तर प्रदेश। ठीक है, स्वर्गीय मोतीलाल वोरा जी कहाँ के रह चुके हैं राज्यपाल? उत्तर प्रदेश के राज्यपाल रह चुके हैं। दोस्तों आज की कड़ी का हमारा अंतिम प्रश्न है, तहसील पुनर्गठन के पश्चात जांजगीर चांपा जिले में तहसील की संख्या है। मतलब हमें यहाँ पर तहसील की संख्या बतानी है जांजगीर चांपा के लिए, और ये आपके लिए ब्रेन बूस्टर क्वेश्चन है। मैं बहुत ज्यादा खुश हूं कि आप इसे अटेम्प्ट कर रहे हैं इस क्वेश्चन को, और आशा करता हूं कि आप सभी को तहसील याद होते चले जाएंगे पूरे के पूरे। अगर तहसील से क्वेश्चन आता है जो कि ग्यारह नवंबर को नोटिफाइड हुआ था तेईस तहसील, तो आपसे नहीं छूटेगा।
पूरी गारंटी है कि आपसे ये क्वेश्चन नहीं छूटेगा यदि आप इसी प्रकार से इसे फॉलो करते रहें तो। What is the number of tehsil in Janjgir Champa district after tehsil reorganisation? Option है बारह, सॉरी ग्यारह, बारह, तेरह और चौदह। कल की कड़ी में दोस्तों मैंने जो क्वेश्चन पूछा था वो था कोरबा जिले से कि कोरबा जिले में कितने तहसील हैं, आपको ये यहां पास बताना था। तो जो कल का उत्तर है दोस्तों वो है कोरबा का उत्तर है सात। ठीक है, कोरबा में कुल तहसील की संख्या भी वर्तमान में कितनी हो चुकी है वो सात हो चुकी है। दोस्तों कोरबा में पहले हुआ करते थे पांच तहसील और पांच विकास खंड। ठीक है, मतलब जितने तहसील उतने विकास खंड। तो तहसील था पाली, कटघोरा, कोरबा, करतला और पोड़ी उपरोड़ा, और ये पांचों के पांचों विकास खंड भी हैं। ठीक, और इसके साथ तेईस नवंबर को, सॉरी तेईस जो तहसील बने उसमें से दो तहसील यहाँ पास हैं, दर्री और हरदी बाजार। तो टोटल अब अगर हम कोरबा की बात करें तो तहसील की संख्या हो जाती है सात और विकास खंड की अगर मैं बात करूं तो वो हो जाते हैं पांच। ठीक है दोस्तों, तो ये रहा कोरबा का पूरा का पूरा एनालिसिस। आशा करता हूं दोस्तों कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आने पर आप इसे लाइक करें और इसे कमेंट करें आंसर नंबर टेन को, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अवश्य शेयर करें ताकि हमारे इस पहल का अधिक से अधिक लोगों तक लाभ पहुंच सके। इसी आशा के साथ दोस्तों मैं आपसे मिलता हूं कल की कड़ी में। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।